देख रहे हैं Public News, सच का पहरेदार।
काशीपुर में महानगर कांग्रेस अध्यक्ष संदीप सहगल ने अपनी कथित ऑडियो प्रकरण को लेकर एक प्रेस वार्ता की और कथित ऑडियो में अपनी आवाज होने से इनकार करते हुए इसे विपक्षी दलों की साजिश बताई।
पिछले दिनों महानगर कांग्रेस अध्यक्ष संदीप सहगल का एक ऑडियो चर्चा में आया था, जिसमें वह कथित रूप से पार्टी के दो नेताओं मनोज जोशी और मुक्ता सिंह चुनाव हराने की बात करते सुनाई दे रहे हैं। इस ऑडियो के बाद यहां कांग्रेस में बवाल मच गया था। इस मामले में संदीप सहगल ने आज पत्रकारों के समक्ष इस ऑडियो क्लिप को झूठा करार दिया। उन्होंने कहा कि आजकल तकनीक का जमाना है, आवाज किसी की भी निकाली जा सकती है और वीडियो में चेहरा भी लगाया जा सकता है। संदीप सहगल ने कहा कि ऑडियो में जो बातें सुनाई जा रही हैं वह मेरे द्वारा नहीं कही गई और ना मैं ऐसा कह सकता हूं।
पीढ़ियों से मेरा परिवार कांग्रेस का एक सच्चा कांग्रेसी परिवार है। आने वाली चौथी पीढ़ी भी जो मेरे बच्चे हैं वो भी सब कांग्रेस की परिपाटी में और कांग्रेस की विचारधारा से जुड़े हुए हैं। निश्चित रूप से कांग्रेस एक ऐसी विचारधारा है जिसमें हमें जुड़ने, कांग्रेस की विचारधारा, क्योंकि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई विभिन्न जाति धर्म की विचारधारा है, उस विचारधारा से इस देश का विकास होता है और आज तक विकास हुआ है, इसलिए हम सब अपने आप को गौरवान्वित महसूस करते हैं। अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली महसूस करता हूँ कि मेरे को एक इतनी बड़ी पार्टी हाईकमान ने मुझ जैसे एक नॉर्मल कार्यकर्ता को, एक छोटे से कार्यकर्ता को मेरे परम आदरणीय तीन तीन प्रदेश अध्यक्षों के साथ, उनके आशीर्वाद के साथ मुझे महानगर अध्यक्ष का एक महत्वपूर्ण दायित्व का तीन तीन अध्यक्षों के साथ कार्य करने का मौका मिला। मैं बहुत ही इस बात के लिए सौभाग्यशाली हूँ और अपनी हाईकमान का, प्रदेश नेतृत्व का, राष्ट्रीय नेतृत्व का आभार व्यक्त करता हूँ। एक बहुत ही बहुत ही चौमुखी विकास के धनी सम्मानित श्री किशोर उपाध्याय जी, वर्तमान में नेता प्रतिपक्ष सम्मानित श्री प्रीतम सिंह जी, हमारे बहुत ही सम्मानित नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष सम्मानित श्री गणेश गोदियाल जी के आशीर्वाद के साथ हम लोग निरंतर कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने का कार्य करते हैं।
महानगर अध्यक्ष ने कहा, मुक्ता सिंह मेरी दीदी और मनोज जोशी मेरे बड़े भाई के रूप में मेरे लिए सम्मानित हैं। मैं कभी भी इन लोगों के लिए ऐसी बात नहीं कह सकता। उन्होंने आरोप लगाया है कि इस ऑडियो क्लिप के पीछे आम आदमी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी या बसपा और सपा किसी का भी हाथ हो सकता है। इस मामले में पार्टी स्तर से जांच की मांग करेंगे। काशीपुर से सुनील शर्मा की रिपोर्ट।